नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हिंदी डिफेंसों में तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं चीन में जो बिजली संकट आया है उसके बारे में हम बात करेंगे कि चीन के इस बिजली संकट का सॉलूशन क्या है और इसे चीन को क्या आर्थिक नुकसान हो रहा है और कि जो economy है उसको भी कैसे नुक्सान हो रहा है और दूसरी तरफ भारत के फायदे की बारे में बात करेंगे और तीसरा बात करेंगे कि चीन अपने इस नुक्सान को कैसे कम कर सकता है तो क्या आपने सुचा है कि एक ऐसा देश जो मतलब बर्ल में second number की power पर आता है अमेरिका के सेन्य पावर में first number पे लगभग आता है तो वो देश कभी बिजली के मामले में पिछड़ सकता है वो देश जो हर जगे अपने मेडलों में first number पे आता है अमेरिका और रसिया को भी पीछे चोड़ चुका है क्या वो कभी बिजली उत्पादर में पिछड़ जाएगा जो कि नागरियों को कि मूलभूत आवशक्ता मानी जाती है मतलब भारत में कहा जाता है बिजली कपड़ा रोटी मकान तो ये मूलभूत आवशक्ता है तो सिर्फ मूलभूत आवशक्ता तक पूरी नहीं कर पा रहा वो देश कैसे सुपरपावर हो सकता है तो दोस्तों आईए हम बात करते हैं कि कैसे चाइना में बिजिली की कमी हुई चाइना में Authorوج प्रोडेक्शन काफी मातरा में होता है बारत से भी जादा होता है लेकिन उसमें अभी कमी देखी गई है और कितने परसेंट की कमी ये 7 परसेंट की कमी उसमें हुई है बिजली प्रोडेक्शन के कारण मान लो सो टन पहले उत्पादन कर रहा था तो सात टन घटा दो उसमें से तो चीन को एक बहुत बड़ा रवेन्यू लॉस भी हो रहा है दूसरी कमी देखी गई है सीमेंट छमता में सीमेंट की फिर जो कि एक देख रहा है आपको करते लिए जो यह लुटी जलाते हैं तो श 이제 को मिए बहुत ओंत लॉस नहीं करते हैं तो तीस परशिंट की सीमेंट में कमी देखी गई है उसके प्रोड़क्शन में जोकि करना ना कुछ भी विर्णब करना लोजिस्टिक सप्लाई भी बिल्ड करना तो हिमेंट की अवशक्ता जनरले होती है इसी क्रम में हम एपल टेसला ने भी चीन में अपने सप्लाइर्स उत्पादन होल्ड कर दिया है एपल बहुत बड़ी कंपनी है मतलब जिसके आइफॉन बहुत बड़ी मात्रा में बिकते है और रिवेन्यू के मामले में ये बल्ड की एक तरह से सुपर पावर मान लो और टेसला टेसला भी एक अच्छी कंपनी है तो ये दो बड़ी कंपनी है तो इन्होंने अपना तुपादन भी कम कर दिया कि जैसे बिजली आए तो यस वैसे हम चलाएंगे बिना बिजली के तो कुछ हो नहीं सकता और कई पूर प्रमोकों ये तक कह दिया कि एपल टेसला जो है खपत उर्जा नीती का पालन करने के दिए चीनी उस विदाव को मतलब रुविवार तक रोक रही है और इसके बाद हम बात कर रहेंगे और यह कब तक रोका गया चीन में 26 से 30 सप्टेंबर तक मद्य रात्री तक उत्पादन बंद है तो बहुत वड़ा लॉस भी है क्यों क्यों रोका गया है इसका एक में कारण में आपको उता हूं जो कोईला आता है वो ऑस्टेलिया से आता है और ऑस्टेलिया में कोरोना वाइरस के कान चीन की उससे लड़ाई हो गई थी तो उ एक्सपोर्ट कर लाएंगे लेकिन आपको क्या होगा तो बीजिंग यह नहीं सूच पाया कि उसका विकल्प क्या होना चाहिए तो उन्हों बिना विकल्प के ही सिर्फ दो-ती दिन में ही निर्णा लेके और जो कोईला था वो सब बंद कर दिया जिससे कि उनकी जो में आइपोन जो की सश्वड़े रिवेन्य वाली कंपनी मन वता था उसकी संक्ला भी हौल्ट पर रख दी गई है और कुसान सेर में इन्होंने अपनी सुविदाव को निलंबित कर दिया है चीन थर्मल पावर पर निर्भर है और यह कोईले की कमी के से जूज रहा है जीन पिं दर में 16% की कितनी हुई है ब्रदी हुई है और दूसरी तरह भारत सौर उर्जा को बढ़ावा दे रहा है तो सौर उर्जा को बढ़ावा देगा तो इसमें थर्मल जैसी कोई चीज मौजूद नहीं होगी क्योंकि जैसे कोई भी देश एक्सपोर्ट इंपोर्ट पे रोक लगा सकता है लेकिन जैसे सौर उर्जा तो इसकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट पे तो रोक लगा यह नहीं जा सकती इसलिए सोर उर्जा सबसे अच्छा विकल्ब भारत के लिए है और भारत ने इसे अच्छी तरह बढ़ावा वी दिया अभी जो बारत की प्रोडेक्शन आप कदम बढ़ाने लगा और यह उसका विकल्ब भी हो सकता है कि भाई कैसे आप अपनी कंपनियों को नियंद्रत करेंगे तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लगा यदि अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए शेयर और कमेंट करना ना उले थेंक्यों बेर मेंस दोस् चुर्णी बढर काले हो दोस्तों यह वीडियों कि भाई काई कर वीड़ियों कर दोस्तों यह